Himachal Pradesh की कांग्रेस की सरकार आज से एक वर्ष पहले सत्ता पर बैठी थी और ये एक वर्ष विफलताओं का और नाकामयाबियों का वर्ष रहा है। और इस एक वर्ष में प्रदेश में विकास कार्य ठप हैं, जनहित की जितनी योजनाएं चलाई गई थी उन योजनाओं में पैसा आ नहीं रहा है। और फिर इस वर्ष एक भारी आपदा प्रदेश में आई और जिस आपदा के कारण से हजारों लोग बेघर हो गए, अनेक लोग अभी भी शरणार्थी कैंपों में रह रहे हैं और लगभग पाँच सौ लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। और इस वर्ष में ऐसे ज़रूरतमंदों को सहायता तो ये सरकार उपलब्ध करवा नहीं पाई और भारत सरकार से जो धनराशि आई उस धनराशि का आवंटन भी गलत तरीके से किया गया और उसमें भी केवल मात्र एक काम किया कि राजनीति में अवसर तलाश किए गए हैं और उसमें कई अपात्र लोगों को भी पैसा दिया गया और ये कहा गया कि हमारा कांग्रेस पार्टी का पुराना कार्यकर्ता है और कई पात्र लोग हैं जिनको वह धनराशि मिलनी चाहिए तो उनको मिली नहीं। और कुल्लू जिला में तो जब हमारे लोगों ने आवाज़ उठाई तो अंततः जब जांच की गई तो उस जांच में मणिकरण के पटवारी को सस्पेंड किया गया और ये पाया गया कि कई अपात्र लोगों को भी पैसा दिया गया है। तो निश्चित रूप से इसकी जांच होनी चाहिए थी कि भाई आखिरकार पटवारी ने किसके कहने पर ये किया और मुझे लगता फिर जांच रोक दी गई क्योंकि पूरे जिला में ऐसे अनेकों अपात्र लोग निकलते और इस सरकार को जश्न मनाने का या खुशी मनाने का कोई अधिकार नहीं, जनता की ज़रूरतें पूरा करना ये आवश्यकता। और इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने निर्णय लिया कि भारतीय जनता पार्टी आज ग्यारह दिसंबर को पूरे प्रदेश भर के हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर आक्रोश रैली का आयोजन करेंगे, जिसमें जो कांग्रेस पार्टी ने चुनावों के दौरान दस गारंटियां देने की बात की थी उसमें एक भी गारंटी पूरी नहीं हुई है। और उसके अतिरिक्त हम कुल्लू घाटी के लोग ये कहेंगे कि जहां तक Himachal Pradesh के पर्यटन क्षेत्र को इस सरकार ने धक्का पहुंचाया है, लेकिन कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान किया गया है और जिसके कारण से इन्होंने जो बाहरी राज्यों से आने वाले जो हमारे यानी व्यावसायिक वाहन थे उन सब पर टैक्स बढ़ा दिया, जिसमें तीन हज़ार रुपये पर डे, चार हज़ार रुपये पर डे, पाँच हज़ार रुपये पर डे, जिसके कारण जो हमारे पिछले जो ये यानी दो तीन सीजन जो गए इन में यानी कि जिस पर्यटक को Himachal Pradesh आना था वो महंगा लगा पड़ने और उन सब ने अपनी उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर की ओर वो अपने टूर पैकेज ले गए, जिसके कारण से यहाँ की टूरिज्म इंडस्ट्री को बहुत अधिक धक्का पहुँचा। और दूसरा, यहाँ पर रेत और बजरी यानी ब्यास नदी के किनारे स्टोन क्रशर्स के लिए बात कही गई, उनको बंद किया गया और जिसके कारण से ग्राम पंचायतों के और सारे जो बाढ़ के कारण नुकसान हुआ, सारे डेवलपमेंट के काम रुके रुक गए। और फिर सबसे बड़ी बात है कि जो लोग अपना आशियाना बना रहे थे, अपना घर बना रहे थे, उन सब लोगों को भी रेत बजरी मिल नहीं पाई। अब जब मिलनी प्रारंभ हुई है तो वो लगभग ढाई हजार रुपये अधिक रेट पर उनको खरीदनी पड़ रही है। कालाबाजारी बढ़ गई, भ्रष्टाचार बढ़ गया और इसलिए इस सब को लेकर के आज कुल्लू जिला में भी हम यानी आक्रोश रैली निकाल रहे हैं। और इस बार का आप देखेंगे कुल्लू के दशहरे में जिस प्रकार से भ्रष्टाचार और फिजूल खर्ची की गई है वह भी बहुत बड़ी मात्रा में हुई है। और पहली बार कुल्लू के दशहरा में लगभग बीस इक्कीस देवी देवता जो बंजार घाटी से यहाँ पर आते थे और कई वर्ष से आ रहे थे, उन सब देवी देवताओं के टेंटों को प्रशासन के द्वारा जोर जबरदस्ती हटाना ये भी हम सब के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है।
देने के लिए आज सरकार के पास पैसे नहीं है, हाथ खड़े कर दिए हैं। तो पहला प्रश्न तो ये उठता है कि ये जश्न मनाने के लिए इनके पास ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं? और जश्न किस बात का जब हिमाचल में इतनी बड़ी त्रासदी हुई है, लोग जो है अभी चिंता में हैं, शोक में हैं।
और इस प्रकार की अनेक चीज़ें हुई हैं, तो इसलिए आज का दिन हम आक्रोश रैली के रूप में और काला दिवस के रूप में मना रहे हैं कि जब सुख, सुखविंदर सिंह सुक्खू प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे।
और आप देखिए, अगर इतिहास में कांग्रेस पार्टी की जो है सरकार।